यहां सुबर मैं अपने बच्चे के साथ थोड़ा सा टाइम स्पैंड कर रही थी यह बच्चे के साथ यह अपनी मस्ती में था यहां मेरी दिदी की बेटी आई थी तो मैं इसके साथ वह से प्यार कर रही थी, सो रही थी ये, फिर घर बहुत फैला हुआ था सुबह तो मैं अपना रूम ठीक कर रही थी, बहुत ही ज़ादा सुबह काम हो जादा तो मैंने अपने हैजबन से कहा थोड़ा सा हेल्प कर मेरा मटू कैमरा देखते ही उसर माने लगे और बस अपना मोबाइल में बिजी थे, आफिस का काम कर रहे थी, तो मुस्से बोले अपना काम खुद कर लो, मार्केट से मैंने एक काम और किया था, एक्ष्वी दीदी के अनिबर्सरी थी, तो मैं सुईट्स ओर किये थे, यहा पर केक कटिंग हो रहा है, और बापू सो चुकी थी, तो पैट पे उसको हम लों में सुला दिया, आपर केक, यह मेरा बतीजा है, यह केक केलर एक दम पागल था, केक चाहिए उसको बोलता है, जल्दी-जल्दी काटिए आप, यह बंदर की तरह उचलने लगा केक के लिए, यह हूमेट केक है, तो हम लों, बहुत टेस्टी था, यह केक में अपना लगी बिजी है, और फिर मैंने यहां पर तरका दाल के लिए, मेरा तेल करम हो चुका था, तो मैंने जीरा डाला इस पे, और प्याज मैंने डाला, इसको सोटे करने के लिए, दाल मैंने पहले से बॉ और इसमेरी मिर्च डाल दी है, मैंने, और तेजपता याट कर दिया, इसमें, इसको मैं अच्छे से सोटे कर लूँगी, उसके बाद मैंने तामाटर डाल दिया, इसको अच्छे से पका लूँगी, यह मेरा तरका दाल का मसाला है, यह से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो मैं हमेसा इसको यूज़ करती हूँ, यहां मैंने दाल इसमें पलट दी, बॉइल वाली, तो इसी रनिंग दाले, इसको मैं थोड़ा और पकाऊंगी, इसको मैंने डगके डग दिया था, अभी थोड़ी दाल और पकेगी, थोड़ा सा मुझे पानी हलका सा नहीं, पानी इसकार दी थी, यह बटर पनीर मसाला के लिए मैंने बनाया है, यहां पर अध्रक और लैसल, और मिर्चा डाली, इसको मैं एच्छे से सौटे करूंगी, हलका प्राउन होने तक मैं इसको सौटे करती रहूंगी, और दाल भी मेरी पकी गई थी, तो मैं बीच बीच में डाल दाल भी मेरी नहीं पकी, तो लास्ट में मैं इसमें घी गी एड़ करती हूं, मैरी हैजबन को घी बहुत पसंद है, तो इसमें मोश्टली दाल मेरी गी डालते हैं लास्ट में, तो इससे टेस्ट बहुत इन्हेंस हो जाता है, यहां मैंने 500 ग्राम पनीर लिया है, इसका मैं प्याच के साथ प्याच पक चुका है, तो टमाटर मैं एड़ करूंगी इसको थोड़ा से पकाऊंगी, इसके लिए मैंने नमक दाला है, हल्का सा गैस आफ कर दिया, यहां पर मैंने मसाला एड़ किया है, तो अब मैं इसको मिक्स करूंगी पेस्ट बनाऊंगी, इसका चुछा है, तो इसलिए मैं, यहां पर मैंने मसाला एड़ किया है, बटरपनीर मसाला, इसमें दूद एड़ करके, मैं इसको पांश मिट के ले भीगने छोड़ दूंगी, अच्छा से इसको मिक्स करके, इस चोड़ दूंगी, और यहां तेरी गरम हो चिका है, अगें मैं म इसको पकाऊंगी यह दिखी मेरा मसाला पक चुका है ठीक हो गया है पेस्ट पूर अच्छे से अब मैंने इसने पनीर एट किया पानी के साथ अब इसको मैं पांच मिनट पकाऊंगी अच्छे से यह दिखे टी कलर कितना अच्छा आ रहा इसका इसको मैं पांच मिन ठके रख दूँगी और गैस आफ कर दूँगी अच्छले मैंने बटर डाल दिया और मैं दिखाना भूल गई तो मैंने इसमें बटर एट कर चुका है और लास्ट में नाचीनी एट कर दिये मसालों को बैलन्स करने के लिए और अब मैं घर की फ्रेस क्रीम जिसे मलाई बोलते वह एड़ करीए और यह मेरा बटर पनीर मसाला बन चुका है शाम हो गई है मैं जट पे जा रहे हूं बहुत गर्मी हो रही ती और आज का मौसम बहुत अच्छा और तक अपनों पैरिस पे आये हैं यहां का वीव है मेरे पिछे का वीव जरूर देखेगा और आज का व्लॉग में जही आन करती हूं बाई